हेलो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Gold Exchange Standard. जी हाँ दोस्तों, आज हम डिटेल में जानेंगे मीनिंग क्या होता है Gold Exchange Standard का, इसके फीचर्स क्या होते हैं, साथ ही साथ जानेंगे इनके मेरिट्स और डीमेरिट्स को। आइए समझते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि भाई Gold Exchange Standard क्या होता है। तो इन्होंने बोला कि जो Gold Exchange Standard होता है वो एक तरीके का सिस्टम होता है जहां पे गोल्ड करेंसी सर्कुलेशन में नहीं होती और ना ही कोई गोल्ड का रिजर्व रखा जाता है किसी भी एक्सटर्नल पर्पस के लिए। ठीक है, Gold Exchange Standard में कोई भी गोल्ड करेंसी सर्कुलेशन में नहीं है और ना ही कोई गोल्ड का रिजर्व रखा जाता है किसी भी एक्सटर्नल पर्पस के लिए। सेकेंड पॉइंट में कह रहे हैं कि इस सिस्टम में क्या होता है कि जो देश की डोमेस्टिक करेंसी होती है, जैसे अमेरिका की डॉलर है, इंडिया की रुपीस है, तो जो डोमेस्टिक करेंसी है जिसमें टोकन कॉइन्स और पेपर नोट्स दोनों आते हैं, वो कन्वर्ट नहीं हो सकते गोल्ड में इंटरनल नीड्स को मीट करने के लिए, लेकिन हम उसे कन्वर्ट कर सकते हैं फॉरेन पेमेंट्स करने के लिए। मैंने आपको पहले के भी वीडियोस में बताया कि अगर कन्वर्ट करने की बात आती है तो वहां पे सरकार ये कहती है कि आप इंटरनल नीड्स के लिए उसे कन्वर्ट मत कराइए, लेकिन हाँ अगर आपको फॉरेन में कुछ पेमेंट करना है इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड, तो आप उसे बेशक आप गोल्ड में कन्वर्ट करा सकते हैं। ठीक है, किसको? आपके देश की जो भी डोमेस्टिक करेंसी है। आगे कहा जा रहा है जो एक्सटर्नल वैल्यू होती है डोमेस्टिक करेंसी की, उसकी जो यूनिट होती है वो फॉरेन करेंसी के टर्म्स में तय की जाती है, डिटरमाइन की जाती है। तो इस हिसाब से Gold Exchange Standard में क्या होता है कि जो डोमेस्टिक करेंसी होती है उसका कोई डायरेक्ट लिंक नहीं होता गोल्ड के साथ, लेकिन इसका लिंक क्या होता है? इसका लिंक होता है दूसरे देश की करेंसी के साथ जो इजीली कन्वर्टेबल है गोल्ड में। ठीक है, at a fixed exchange rate. ठीक, जैसे इंडिया का, इंडिया की करेंसी का आप कंपैरिजन करेंगे अमेरिकन डॉलर्स के साथ, तो हम दूसरे देश की करेंसी के साथ अपना हम क्या कर रहे हैं, लिंक अप कर रहे हैं, हम बता रहे हैं। ठीक, और अमेरिकन डॉलर का जो लिंक है वो डायरेक्ट गोल्ड के साथ है। हमने अपना करेंसी का लिंक गोल्ड के साथ नहीं किया, कोई लिंक नहीं है। हमने उस देश की करेंसी के साथ अपनी करेंसी का लिंक किया जिस देश की करेंसी डायरेक्टली गोल्ड के साथ लिंक्ड है। ठीक है, आगे कहा जा रहा है, अच्छा ये एग्जाम्पल है, ऐसा कुछ नहीं है, मैंने एग्जाम्पल के तौर पे समझाया है, आप ये मत समझ लीजिएगा कि सर ऐसा सच में है, अभी ऐसा पहले होता था, अभी नहीं है। आगे इन्होंने बोला in addition to gold reserves, जो मॉनेटरी अथॉरिटी है किसी भी देश की वो मेंटेन करती है sufficient amount of foreign exchange reserves for making international payments. ठीक है, इंडिया में जो आज के डेट में, मैं 2023 की बात कर रहा हूं, अभी जो भी करेंसी या आने वाले समय में जितनी भी करेंसी प्रिंट होकर के इकोनॉमी के अंदर सर्कुलेट होंगी या हो रही हैं, उनके पीछे कोई गोल्ड रिजर्व का बैकअप नहीं है। उनके पीछे किसका बैकअप है?
फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का, ठीक है। तो करेंसी का के लिए भी बैकअप है और ये foreign exchange reserves war time में भी यूज होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट में भी यूज होता है, हर एक चीज के लिए यूज हो जाता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहता है कि फॉरेन एक्सचेंज अपने पास रखना सही बात नहीं है, ये लॉ के अगेंस्ट है। अगर आपके पास फॉरेन एक्सचेंज है तो आप आरबीआई के पास जमा करके अपने देश की करेंसी ले लीजिए, क्योंकि आपसे ज्यादा जरूरत रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को इस, इसकी है, ठीक है। अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से ही तो आप कन्वर्ट करवा करके पैसे लोगे और इंपोर्ट एक्सपोर्ट कराओगे। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये कहता है कि आपके पास अगर कोई भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है, आप बैंक में जाके उसे एक्सचेंज कर लीजिए और बैंक के थ्रू हमारे पास आ जाएगा और हम ये उसको देंगे जिसको इसकी ज्यादा जरूरत है। गवर्नमेंट भी हो सकती है, कोई भी हो सकता है, ठीक है। आगे कहा जा रहा है जो Gold Exchange Standard है ये चीपर फॉर्म था Gold standard, क्योंकि ये सूटेबल था अंडर डेवलप्ड या गोल्ड स्केर्स कंट्रीज के लिए, ठीक है। इंडिया आज भी अंडर डेवलप्ड है, ये डेवलपिंग नेशन की कैटेगरी में आता है। अंडर डेवलप्ड तो लोग नहीं कंसिडर करते, कहते हैं डेवलपिंग है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, डेवलपिंग है। और आगे ये कहा जा रहा है कि गोल्ड स्केर्स कंट्रीज, स्केर्सिटी आप, आपने पढ़ा होगा इकोनॉमिक्स में, स्केर्सिटी का मतलब क्या होता है? डिमांड ज्यादा है, कंपेरेटिवली सप्लाई कम है। तो जहां डिमांड ज्यादा है सप्लाई कम है, वहां स्केर्स हो गया। तो गोल्ड स्केर्स कंट्री में Gold Exchange Standard एक चीपर फॉर्म था Gold standard का, ठीक है। आगे कहा गया है कि ये सबसे पहले अडॉप्ट किया था 1877 में हॉलैंड ने, फिर ऑस्ट्रिया, हंगरी, रशिया और इंडिया ने भी अडॉप्ट कर लिया था नाइनटीन सेंचुरी के लास्ट में, ठीक है। लास्ट में कहा जा रहा है कि जो इंडिया है उसने स्टैंडर्ड को 1926 में अबैंडन कर दिया था, मतलब परमानेंटली छोड़ दिया था। अबैंडन करना मतलब छोड़ देना होता है परमानेंटली, ठीक है, या डिस्टेंस लाना होता है। India abandoned this standard in 1926 on the recommendation of Hilton Young Commission. आपने हिल्टन यंग कमीशन का नाम सुना होगा, इनकी रिकमेंडेशन पे इंडिया ने 1926 में Gold Exchange Standard को अबैंडन कर दिया था। फीचर्स क्या होते हैं? तो इन्होंने बोला कि जो डोमेस्टिक करेंसी है उसमें टोकन कॉइन्स होते हैं और पेपर मनी होते हैं, गोल्ड कॉइन सर्कुलेशन में नहीं होता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट में कह रहे हैं कि जो डोमेस्टिक करेंसी है वो गोल्ड में कन्वर्टेबल नहीं है, लेकिन ये एक फिक्स्ड एक्सचेंज रेट में दूसरे देश की करेंसी के साथ कन्वर्टेबल है, जो देश ने अपनी करेंसी को Gold standard के बेसिस के ऊपर सेट किया हुआ है, फिक्स किया हुआ है, ठीक है। तीसरे में कह रहे हैं कोई डायरेक्ट लिंक नहीं है volume of domestic currency and gold reserves, कोई डायरेक्ट लिंक नहीं है। आपके पास जितना भी गोल्ड रिजर्व है और आपके देश में जितने भी डोमेस्टिक करेंसी सर्कुलेट हो रही है, इन दोनों का आपस में कोई लिंक नहीं है। पहले क्या होता था, जितना गोल्ड रिजर्व उतनी ही करेंसी होती थी, लेकिन अब क्या हो गया, अब ऐसा कोई लिंक नहीं है, ठीक है। आगे कह रहे हैं कि फॉरेन एक्सचेंज और foreign bills along with the gold constitutes the reserve base of a country. तो रिजर्व, जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास एक मिनिमम रिजर्व है ना, 200 करोड़ का आपने सुना होगा, जिसमें 115 करोड़ का गोल्ड है, ठीक है, और 85 करोड़ का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है, ठीक है। तो इन्होंने यही बोला है कि फॉरेन एक्सचेंज, फॉरेन बिल्स और गोल्ड हर देश का जो भी रिजर्व है उसका बेस है, ठीक है। आज भी ऐसा जो गोल्ड मार्केट है वो रेगुलेट और कंट्रोल किया जाता है सरकार द्वारा, और कोई भी फ्री इंपोर्ट और एक्सपोर्ट गोल्ड का नहीं है, ठीक है। आगे कहा जा रहा है कि gold is used neither as a medium of exchange nor as a measure of value. तो गोल्ड को मीडियम ऑफ एक्सचेंज के तौर पे इस्तेमाल नहीं किया जाता, ना ही मेजर ऑफ वैल्यू के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन हर एक चीज के गुड्स एंड सर्विसेज की जो भी प्राइसेस हैं वो इनडायरेक्टली गोल्ड की प्राइस के बेसिस के ऊपर तय की जाती हैं। लास्ट फीचर कह रहे हैं कि जो फॉरेन पेमेंट्स है या तो गोल्ड में किया जाएगा या तो उस करेंसी के बेस के ऊपर किया जाएगा जो गोल्ड के ऊपर डायरेक्टली लिंक्ड है, ठीक है। Foreign payments are made either in gold और in currency based on gold. अब बात करते हैं मेरिट्स की। तो सबसे पहली चीज इन्होंने बोली है कि इकोनॉमिकल, जो Gold Exchange Standard है ये बहुत ही चीपर है और इकोनॉमिकल है, बहुत ही सस्ता है, क्योंकि हम यहाँ पे कोई गोल्ड के सिक्के इशू नहीं कर रहे और ना ही गोल्ड को हमने एज अ रिजर्व रखा है, तो दोनों के कंपैरिजन में बहुत ही चीपर और इकोनॉमिकल है। आगे इन्होंने बोला कि it economize the use of gold in two ways. कैसे? It avoids the wastage of gold because of non circulation of gold coin, ठीक है। और दूसरा कह रहे हैं government need not keep gold reserves for converting domestic currency into gold. तो डोमेस्टिक करेंसी को गोल्ड में कन्वर्ट करने की तो कोई बात ही नहीं है, तो गवर्नमेंट को गोल्ड रिजर्व रखने की जरूरत ही नहीं है। इस हिसाब से जब गोल्ड यूज ही में नहीं है, भले नाम Gold Exchange Standard है, लेकिन जब गोल्ड का सिक्का इशू नहीं हो रहा, गोल्ड को रिजर्व में नहीं रखा जा रहा, तो ये कंपेरेटिवली इकोनॉमिकल है। दूसरा जो फीचर या मेरिट है, सॉरी मेरिट है, ये है इलास्टिक मनी सप्लाई। इलास्टिक का मतलब जब मन चाहे आप सप्लाई बढ़ा दो, जब मन चाहे आप सप्लाई रिड्यूस कर दो। तो इन्होंने बोला कि क्योंकि जो डोमेस्टिक करेंसी है उसके पीछे कोई गोल्ड का रिजर्व बैक्ड नहीं है, तो जो मॉनेटरी अथॉरिटी है वो अपनी मनी सप्लाई इजिली इंक्रीज कर सकती है, एक्सपैंड कर सकती है ट्रेड और इंडस्ट्री की नीड के हिसाब से। तीसरा है exchange stability. Gold exchange standard में ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है गवर्नमेंट की कि वो एक्सचेंज रेट को मेंटेन करे, स्टेबल रखे। जो एक्सचेंज रेट स्टेबिलिटी है, it is essential for the promotion of foreign trade. तो अगर आपके देश में जो एक्सचेंज रेट है वो बढ़ेगा घटेगा तो फॉरेन ट्रेड करने में बड़ा दिक्कत आएगा, ठीक है, क्योंकि वो टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, उसमें लंबा समय लगता है। तो अगर आपने पचास रुपए के हिसाब से ट्रेडिंग की बात की और जब आप ट्रेड करने गए तो पचास रुपए पचहत्तर रुपए हो गए, तो ट्रेडिंग करने में प्रॉब्लम होगी, या साठ रुपए भी हो गया या पचपन रुपए भी हो गया तो ट्रेडिंग करने में प्रॉब्लम होगी। लेकिन पचास का पचास मतलब ऐसे कि आप किसी शोरूम में कपड़ा देखने के लिए गए तो उसमें सौ रुपए लिखे थे, लेकिन जैसे आप बिल पेमेंट करने गए तो वो एक सौ बीस हो गया, तो आप खरीदोगे ही नहीं। सेम चीज होता है यहाँ पे।
अगला है गेन्स टू गवर्नमेंट। इससे भाई सरकार को फायदा हुआ। कैसे फायदा हुआ? It earns interest on the reserves kept in the foreign country. तो सरकार को इंटरेस्ट मिलना शुरू हो गया जो भी उन्होंने फॉरेन कंट्री में अपना रिजर्व रखा था। साथ ही साथ इन्होंने बोला it also keep some margin between the buying and selling of foreign exchange. तो भाई आज के डेट में अगर आप फॉरेन एक्सचेंज खरीदने के लिए जाइएगा, पहली बात तो ऐसे मिलेगा नहीं। आप अगर मान लीजिए इंपोर्ट कराना चाह रहे हो या आप कहीं फॉरेन कंट्री घूमने जाना चाह रहे हो, तब आपको फॉरेन एक्सचेंज मिलेगा, और मिलेगा तो भी पासपोर्ट और वीजा का नंबर लिया जाएगा, तब आपको फॉरेन एक्सचेंज दिया जाएगा। और जब भी आप फॉरेन एक्सचेंज लेंगे मतलब खरीदेंगे, तो आपको क्या होगा कि आपको कुछ एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे, ठीक है। मैं जब गोवा गया था तो मैंने कुछ करेंसी कन्वर्ट कराई थी, क्योंकि गोवा में फॉरेनर्स बहुत आते हैं, तो वहां पे आपको बहुत सारे शॉप्स ऐसे मिल जाएंगे। तो नॉर्मली शॉप वाले आप मतलब रिक्वेस्ट कीजिएगा, तो उन्होंने दो करेंसी की मुझे कन्वर्ट करके दिया। अदरवाइज वो बोलते कि भैया आप क्या कीजिएगा, आप तो इंडियन हैं, ठीक है। हमने बहुत रिक्वेस्ट किया तब जाकर के हमको मिला, और वो भी महंगे में मिला। मतलब जिसका एक्सचेंज रेट नाइन्टी रुपीज चल रहा था वो हमको नाइन्टी एट रुपीज के आसपास का मिला, ठीक है। तो ये जो बीच का था, इससे सरकार भी प्रॉफिट अर्न कर रही है और खरीदने बेचने वाला भी। अब अब वो लोग प्राइवेट लोग थे, तो यहाँ पे तो मैं बोलूंगा कि वो जो आंटी थी जिन्होंने हमें दिया उन्होंने अर्न किया आठ रुपए, लेकिन अगर आप बैंक के पास जाइएगा तो सरकार अर्न करेगी, ठीक है। आगे कहा जा रहा है गेन्स ऑफ Gold standard. इन्होंने बोला all the advantages of gold standard becomes available under this standard without putting gold coins in circulation. यहाँ पे Gold standard का जो फायदा है वो मिला क्योंकि इस स्टैंडर्ड में क्या था, बिना गोल्ड के सिक्के को सर्कुलेट किए हुए सारे आप एडवांटेजेस यूज कर सकते थे। लास्ट में कह रहे हैं सूटेबल फॉर पुअर कंट्रीज, जो गरीब देश है, पर्टिकुलरली लेस डेवलप्ड है या अंडर डेवलपिंग है, ठीक है, उन उस देश के पास जिसके पास गोल्ड की स्केर्सिटी है, उन सारे देशों के लिए बहुत ही ज्यादा सूटेबल स्टैंडर्ड था। अब बात कर लेते हैं डीमेरिट्स की। तो सबसे पहले एक कॉम्प्लेक्स है, इन्होंने बोला कि ये जो स्टैंडर्ड है बहुत ही कॉम्प्लेक्स है क्योंकि it is not easily understandable by the common people, ये लोग जल्दी आसानी से नहीं समझ पाते। अब देखिए हमने तो समझाया, आपको समझ में आया कि नहीं कमेंट करके बताइएगा। हमारी कोशिश है कि आपको इजीली समझ में आए। देखिए थियोरी पढ़ने में समझ में आ गया, लेकिन प्रैक्टिकल यूज लोगों को इसलिए नहीं समझ में आ रहा था क्योंकि लोग ये सोच रहे थे कि भाई पहले तो गोल्ड का सिक्का चलता था, फिर गोल्ड का रिजर्व रखा गया और सरकार ने बोला इजीली कन्वर्टेबल, अब तो कुछ भी नहीं हो सकता। तो लोगों को समझ में नहीं आया कि भाई ये क्या है, ठीक है। आगे कहा जा रहा है कि लोगों का कॉन्फिडेंस कम था। इस स्टैंडर्ड में जो डोमेस्टिक करेंसी थी वो डायरेक्टली गोल्ड से लिंक्ड नहीं थी और कन्वर्टेबल इनटू गोल्ड भी नहीं थी, आप इजीली इसे गोल्ड में कन्वर्ट नहीं करा सकते थे। तो it does not inspire much people confidence, तो लोगों को इस पे भरोसा नहीं हुआ, ठीक है।
अगला डिमेरिट ये है कि नॉट ऑटोमेटिक, ठीक है, अपने आप काम नहीं करता क्योंकि गवर्नमेंट रेगुलेट करती है। मनी सप्लाई इलास्टिक है, जब मन चाहे तब आप बढ़ा दो, जब मन चाहे आप घटा दो। इन्होंने बोला कि ये स्टैंडर्ड है वो ऑटोमेटिकली काम नहीं करता, इसमें गवर्नमेंट का इंटरवेंशन जरूरी है, वो भी एक्टिव इंटरवेंशन, ठीक है। It may be more appropriately called a manage standard, इसे हम एक मैनेज स्टैंडर्ड कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि इसे मैनेज सरकार कर रही है। अगला है इन्फ्लेशन ओरिएंटेड। तो जब आप मनी सप्लाई किसी भी इकोनॉमी में बढ़ा दीजिएगा तो जाहिर सी बात है मनी की सप्लाई बढ़ जाएगी तो मनी की वैल्यू फॉल कर जाएगी, और जब मनी की वैल्यू फॉल कर जाएगी तो हर एक चीजों की प्राइसेस बढ़ जाएंगे, और जब हर एक चीजों की प्राइसेस बढ़ जाएंगे तो देश के अंदर इन्फ्लेशन आ जाएगा। तो इन्होंने बोला इस स्टैंडर्ड में जो मनी सप्लाई है वो इंक्रीज हुई बड़ी आसानी से, but it is difficult to reduce money supply. बढ़ाना आसान था लेकिन कम करना मुश्किल था, जिससे क्या हुआ, इन्फ्लेशन आ गया। फिफ्थ वन इज बहुत एक्सपेंसिव है, ये सिस्टम इकोनॉमिकल नहीं है। पहले कहा गया था इकोनॉमिकल है, यहाँ कह रहे हैं इकोनॉमिकल नहीं है, रीजन है इसके पीछे। इसको काम करवाने के लिए गवर्नमेंट को बहुत सारे रिजर्व्स रखने पड़ते थे, ठीक है, और बहुत सारे खर्चे होते थे। It is due to its expensive nature कि जो इंडिया है उसने इस सिस्टम को अबैंडन कर दिया हिल्टन यंग कमीशन की रिकमेंडेशन पे, ठीक है। पिछले में एक्सपेंसिव इसलिए कहा कि एक्सपेंसिव इकोनॉमिकल इसलिए कहा था, एक्सपेंसिव इसलिए नहीं है क्योंकि ना गोल्ड सर्कुलेट करना है ना गोल्ड का रिजर्व रखना है। यहाँ पे जो एक्सपेंसिव बोला जा रहा है वो दूसरे सेंस में बोला जा रहा है, ठीक है। आगे है मॉनेटरी डिपेंडेंस। इस स्टैंडर्ड में क्या है कि जो मॉनेटरी इंडिपेंडेंस है किसी भी देश का, can not adopt an independent monetary policy but has to be governed by the policy of foreign countries. तो वो इंडिपेंडेंट मॉनेटरी पॉलिसी नहीं अडॉप्ट कर सकते, वो दूसरे देश की जो भी मॉनेटरी पॉलिसी है फॉरेन कंट्रीज की, वो जो भी गवर्न किया जा रहा है उसके बेसिस के ऊपर आपके देश की मॉनेटरी पॉलिसी होगी, ठीक है। और लास्ट डिमेरिट है एक्सटर्नल इनसिक्योरिटी। इसमें कहा गया है कि जो डोमेस्टिक करेंसी है किसी भी देश का वो फॉरेन करेंसी के साथ लिंक्ड है, ठीक है, और insecurity and stability of foreign currency के वजह से आपके मॉनेटरी सिस्टम में भी बुरा प्रभाव पड़ सकता है, तो इस वजह से इनसिक्योर और अनस्टेबल है। दोस्तों आई होप एंड बिलीव कि शॉर्ट वीडियो में आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, हो गया होगा। अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा प्लीज लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। On this note thank you so much for watching this video. Have a good day and all the best for your examinations.